Hi everyone, welcome back to my channel. मैं हूं शिवानी, लेकर आ गई हूं आप लोगों के लिए एक और रिलेशनशिप एडवाइस की वीडियो। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप शादी के लिए लड़का या लड़की को देखने जा रहे हो, उनसे मिलने जा रहे हो फर्स्ट टाइम, यानी कि जो Arranged marriage की फर्स्ट मीटिंग होती है उसके बारे में हम यहाँ बात कर रहे हैं। और इस फर्स्ट टाइम में कितने लोगों के ऊपर ये प्रेशर होता है कि पहली ही मीटिंग में आप ये डिसाइड कर लो कि इससे शादी करनी है या नहीं करनी है। सारे सवाल, सारी जजमेंट, सारे अपने इंस्टिंक्ट अभी लगा लो और तुरंत के तुरंत ही बता दो मम्मी पापा को कि मुझे ये लड़की पसंद है या नहीं है, या लड़की है तो उसे लड़के का बताना पड़ता है कि ये मुझे पसंद है या नहीं है। और तभी की तभी कितने फैमिलीज़ में रोका कर दिया जाता है या सेरेमनी कर दी जाती है कि रिश्ता पक्का हो गया। तो कितना ज़्यादा प्रेशर होता है उस लड़की पे और उस लड़के पे कि ये फर्स्ट मीटिंग में मैं क्या पूछूं क्या नहीं पूछूं, कुछ गलत तो नहीं पूछ लिया, लड़की को ऑकवर्ड तो नहीं लग जाएगा, या फिर कुछ कम तो नहीं पूछ लिया, बाद में जो प्रॉब्लम होने वाली है अगर ये चीज़ नहीं पूछा तो तो कितना ज़्यादा प्रेशर होता है। <laughs> वैसा ही एक प्रेशर ये है कि लड़की का पास्ट रिलेशनशिप रहा है या नहीं, वो पता करना होता है लड़कों को। वैसे तो इसमें लड़कियां भी कोई पीछे नहीं है, उनको भी पता करना होता ही होगा, लेकिन लड़कों में ये ज़्यादा चुल होती है कि उन्हें सब जानना है कि लड़की का पास्ट रिलेशनशिप था या नहीं था, था तो कैसा था, क्या वो वर्जिन है या नहीं है। तो उनको ये ज़्यादा उनकी हायर लिस्ट में होता है कि उनको जानना है। वैसे तो इस टॉपिक के अराउंड मैंने पहले एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने डिस्कस किया था कि दस ऐसे क्वेश्चन जो आपको शादी की फर्स्ट मीटिंग में पूछने चाहिए या शादी से पहले पूछने चाहिए, और उसे काफ़ी पसंद किया गया। लेकिन उन दस क्वेश्चनों में से कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं था जिसमें ये पूछने को मैं बोल रही हूँ कि आप वर्जिनिटी के बारे में कैसे पूछें या फिर पास्ट रिलेशनशिप के बारे में कैसे पूछें। हाँ, एक पॉइंट पे मैंने ये ज़रूर बोला था कि ये ज़रूर पता लगा लें कि लड़की या लड़का जो आपके सामने बैठा है वो अपनी मर्ज़ी से बैठा है या नहीं, घर वालों का दबाव तो नहीं है, और कितनी बारी उनकी मर्ज़ी नहीं होती है लेकिन घर वाले प्रेशर डाल के ले आते हैं। और इसका एक रीज़न ये भी होता है कि उनके पास्ट रिलेशनशिप थे, अभी भी हैं, वो ये शादी नहीं करना चाहते। तो ये चीज़ का उनसे पूछ लें कि कोई दबाव वगैरह तो नहीं है, अपनी मर्ज़ी से आए हैं या नहीं। तो एक ये क्वेश्चन मैंने उसमें डाला था। तो आज बात करते हैं कि डायरेक्ट ये वाली चीज़ कैसे पूछें कि रिलेशनशिप है या नहीं है, था या नहीं था, पास्ट कितने रिलेशनशिप रह चुके हैं और आप वर्जिन हैं या नहीं हैं। इतना बड़ा सवाल फर्स्ट मीटिंग में कैसे पूछें। पहले मेरा भी यही मानना था कि फर्स्ट मीटिंग में ही आपको ये वाला क्वेश्चन नहीं पूछना चाहिए, हो सकता है बहुत ऑकवर्ड हो जाए या फिर जो सामने वाला है वो आपके साथ इतना कंफर्टेबल ना हो अपनी इतनी पर्सनल चीज़ डिस्कस करने के लिए। लेकिन अब बात वही आ जाती है कि अगर आपको सिर्फ उसी एक मीटिंग में डिसाइड करना है और जवाब देना है अपना, और आपके लिए ये चीज़ ज़रूरी है जानना, तो कैसे पूछे? तो चलिए इसके अराउंड बात करते हैं। बहुत लंबा इंट्रोडक्शन हो गया, लेकिन थोड़ा सा इस बारे में डिस्कशन करना ज़रूरी था ताकि मैं अपना पर्सपेक्टिव क्लियर कर पाऊँ कि मैं किस एंगल से इस पर बात करने जा रही हूँ। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब कर लेना मेरे चैनल को। Let's get started. देखिए, सबसे पहली बात तो ये कि ये क्वेश्चन बिल्कुल शुरू में ही या फर्स्ट क्वेश्चन के तौर पे ना पूछें, इस क्वेश्चन को थोड़ा लास्ट के लिए बचा के रखिए। इससे पहले आप बाकी की चीज़ें डिस्कस कर लीजिए जो आपके लिए ज़रूरी हैं जानना, जैसे कि उनके करियर चॉइस क्या है, फ्यूचर गोल्स क्या हैं, वो एक family पर्सन बन के रहना चाहते हैं या वर्किंग वुमेन हैं, इस तरीके के सवाल आप कर सकते हैं। और मैंने टिप्स दिए हैं अपनी उस पुरानी वीडियो में जो दस क्वेश्चन मैं पहले बता रही थी, मैंने डिस्कस किए थे, तो वो वीडियो आप देख सकते हो थोड़े आइडियाज़ के लिए। इस वीडियो के एंड में मैं उसका लिंक आपको प्रोवाइड कर दूंगी। तो पहले और दूसरे क्वेश्चंस पूछ लीजिए और इस क्वेश्चन को सबसे लास्ट के लिए बचा के रखिए। एक और बात, अगर बाकी के जो क्वेश्चन आपने इससे पहले पूछे हैं उनमें से किसी में आपको ऐसा आंसर मिला है जो आप जिसमें कंफर्टेबल नहीं है। फॉर एग्जांपल, अगर लड़की बोलती है कि मैं जॉब करना चाहती हूँ शादी के बाद भी, इवन बच्चे होने के बाद भी मेरा करियर मेरी फर्स्ट प्रायोरिटी है, ऐसी ऐसी बात अगर वो बोले और आप इस चीज़ में कंफर्टेबल नहीं हो, आप चाहते हो कि आपकी वाइफ घर संभाले या फिर अभी वर्क कर ले लेकिन बच्चे हो जाएं तब वो जॉब छोड़े और घर पे ध्यान दे, तो इस तरीके का अगर कोई क्लैशेस पहले ही हो चुका है और आपकी इसमें ही सहमति नहीं है, तब तो मैं बोलूँगी ये क्वेश्चन पूछना ही नहीं चाहिए आपको, क्योंकि फिर जब आपकी पहले ही मन बन गया है कि यार ये लड़की और इसका मेरा तो सेटिंग ठीक नहीं बैठ रही है, हमारा जो चॉइस है वो मैच नहीं हो रही है, और आप वैसे भी अगर ना ही करने वाले हो तो इतना पर्सनल क्वेश्चन पूछने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो अब तक जितनी चीज़ें आपने उनसे पूछी, अगर उसमें आपकी सहमति है और पूरी तरीके से ये रिश्ता आपको अच्छा लग रहा है और आप हाँ करने वाले हो, तब लास्ट में जाके आप ये क्वेश्चन उनसे पूछ सकते हो। अब बात आती है कि कैसे पूछना है, कि बातों बातों में आप चीज़ पूछ लो और बहुत ज़्यादा ऑकवर्ड ना हो जाए और कहीं ना कहीं लड़की भी कंफर्टेबल हो आपको आंसर करने के लिए। देखिए, सबसे पहली चीज़ तो आप इस तरीके से शुरुआत कर सकते हैं कि आपको मुझसे कुछ पूछना है तो आप पूछ सकते हो, अगर आपको मेरे पास रिलेशनशिप के बारे में पूछना है तो आप पूछ सकते हो। अगर वो बोले नहीं मुझे नहीं जानना, तो आप खुद से ही बता सकते हो कि देखिए मेरी कभी कोई गर्लफ्रेंड नहीं रही है, या फिर मेरी हाँ एक गर्लफ्रेंड थी, या मेरा एक कैजुअल रिलेशनशिप था, या फिर मेरा एक कैजुअल रिलेशनशिप रहा है, एक कोई मेरा क्रश था, या फिर एक मेरा काफ़ी सीरियस रिलेशनशिप रहा लेकिन अब मेरा ब्रेकअप हो चुका है। इस तरीके का जो भी आपका पास्ट हो या नहीं हो, उस चीज़ को आप पहले तो खुद से ही डिस्कस करके माहौल को थोड़ा कंफर्टेबल बना सकते हैं कि आप एक दूसरे से ये चीज़ डिस्कस कर पाएँ। अगर आप सीधे उनसे ही पूछते रहोगे तो ऑब्वियसली वो क्यों आपको बताएगी जब आप खुद से ऑनेस्ट नहीं हो। तो पहले खुद से आप ऑनेस्टी उनको दिखाइए और पहले तो उनसे पूछिए कि आपको जो पूछना है मुझसे पूछो, और वो नहीं पूछती हैं तो खुद से आप इनिशिएट लेके उनको अपने बारे में, अपने पास्ट के बारे में बताइए। उसके बाद में जब आपका वाला मैटर ख़त्म हो जाए तब आप उनसे पूछें कि आप बताइए अपने बारे में। और ये चीज़ भी आप उन्हें भरोसा दिलाने के लिए बोल सकते हैं कि देखिए ये जो बात है ये काफ़ी पर्सनल बात है, तो it's okay, आप मुझ पे ट्रस्ट कर सकते हो, लेकिन मेरे लिए पूछना इसलिए ज़रूरी है कि अभी मुझे बाहर जाके हाँ करनी है या अपना आंसर देना है मुझे अभी बाहर जाके, तो मेरे लिए जानना ज़रूरी है कि मेरा पार्टनर जो है वो मुझे बताए या मुझे पता हो उसके रिलेशनशिप के बारे में, और ये बिल्कुल हमारे बीच की बात रहेगी। तो इस तरीके से बात करके पहले आप उन्हें थोड़ा कंफर्टेबल फील करा सकते हैं और उसके बाद में पूछ सकते हैं कि आप बताइए आपका कोई रिलेशनशिप अभी तक रहा है या नहीं रहा है। अब आंसर में आपको अगर ना मिले, अगर वो बोले कि नहीं नहीं मेरा कोई रिलेशनशिप नहीं रहा, तो आप वापस से पूछ सकते हो कि कोई कैजुअल टाइप भी नहीं। फिर वो अगर वो बोले कि नहीं, अच्छा किसी पे क्रश तो होगा, तो मतलब इस तरीके से आप एक दो फॉलोइंग सवाल पूछ सकते हो उनके मन को जानने के लिए। अब अगर इसमें वो हाँ कहें कि हाँ मेरा एक रिलेशनशिप था, तो क्या आप मुझे बता सकते हो थोड़ा और, I mean casual relationship था या आप लोग सीरियस थे, आ, कितने टाइम चला अच्छा आपका ये रिलेशनशिप, अच्छा ब्रेकअप हो गया आपका, ब्रेकअप क्यों हुआ था आपका, आ, वो जो मतलब जो भी आगे से वो आंसर करती जाए। और अगर ये कॉन्वर्जेशन काफ़ी स्मूथ जा रही है, वो अच्छे से आंसर कर रही है, तभी इन चीज़ों को आगे पूछें। अगर वो कंफर्टेबल नहीं है, आपको लग रहा है कि वो बहुत you know uncomfortable हो रही है या फिर वो नहीं बताना चाह रही, वो बस ऐसे ही टाल रही है, तो आप इस कॉन्वर्जेशन को यहीं बंद कर दें और आपके लिए आंसर यही होगा कि वो कंफर्टेबल नहीं है आपसे इस चीज़ के बारे में बात करने के, और तब आप डिसाइड कर सकते हो कि अब ऐसे में आपको हाँ करनी है या ना करनी है। और अगर वो कंफर्टेबल है इन चीज़ों के बारे में आंसर करने में और आपको आंसर दे रही है, तो आप फर्दर ऐसी बातें पूछ सकते हो कि अच्छा ब्रेकअप क्यों हुआ था, अच्छा ब्रेकअप हुए हुए कितना टाइम हो गया आपके, क्या आप लोग अभी भी टच में हो, अच्छा एज अ फ्रेंड आपकी उससे कभी बात होती है या बिल्कुल ब्लॉक ब्लॉक कर दिया है। तो इस तरीके से आप जान सकते हैं उसके Past Relationships के बारे में। अब इसके बाद आता है और ज़्यादा पर्सनल क्वेश्चन। आप इस तरीके से पूछ सकते हो, तो क्या आप फिज़िकली भी इन्वॉल्व थे अपने एक्स बॉयफ्रेंड के साथ? इस तरीके से आप पूछ सकते हो उनकी वर्जिनिटी के बारे में। सीधे सीधे पूछ रहा है are you virgin, क्या तुम लोगों ने कुछ किया हुआ है? ये बहुत ज़्यादा रूड और बदतमीज़ साउंड करेगा और ज़्यादा चांसेस हैं कि आपको झूठ ही सुनने को मिले। तो अगर आप बहुत सटल तरीके से और बहुत ही सोफिस्टिकेटेड वे में पूछोगे वो ज़्यादा सही रहेगा। तो इस तरीके से आप पूछ सकते हो कि क्या आपके कोई Physical रिलेशनशिप रहे हैं उसके साथ, अपने एक्स के साथ, या ऐसे ही किसी और के साथ, कोई कैजुअल आपका you know intimate relation कभी रहा हो, इस तरीके से आप पूछ सकते हैं उनसे। और उसके बाद जो भी उनका आंसर होगा कि हाँ था या या नहीं था, तो आप ये पूछ सकते हो कि अच्छा आप रेगुलर बेस पे इंटीमेट होते थे या फिर एक आध बार ही सिर्फ एज ए कैजुअल हुआ है, तो और आपको पता चलेगा कि वो रेगुलर बेस पे अपने पार्टनर के साथ इन्वॉल्व थी फिजिकली या नहीं थी। तो इस तरीके से आप पूछ सकते हो ये वाले क्वेश्चंस। और एक और चीज़, अगर वो ये बोले कि वो अभी भी अपने पार्टनर के साथ रिलेशनशिप में है या फिर उनका भी ब्रेकअप नहीं हुआ है, तब आप थोड़ा सीरियस होकर ये ज़रूर पूछिए कि अच्छा तो फिर आप यहाँ क्या कर रहे हो, अगर आप रिलेशनशिप में हो या फिर अभी तक आपने ब्रेकअप नहीं किया है, तब आप ये चीज़ फर्दर पूछ सकते हो क्या आपके पेरेंट्स का आप पे दबाव है या फिर आपकी इस रिश्ते के लिए मर्ज़ी नहीं है, या फिर कितनी बार ऐसा भी होता है कि लड़कियाँ जो अपना करंट रिश्ता है उसको ख़त्म करना चाहती है, जैसे बॉयफ्रेंड के साथ जो रिश्ता है वो ख़त्म करना चाहती हैं, लेकिन कितने बॉयफ्रेंड ऐसे होते हैं जो बहुत टॉक्सिक होते हैं, धमकियाँ देते हैं और नहीं पीछा छोड़ते हैं। तो अगर वो वाला सिनेरियो है, आप थोड़ा उससे बात करेंगे और अगर वो कंफर्टेबल फील कर रही होगी तो ज़रूर आपको इस बारे में बताएगी कि नहीं मेरा उसके साथ कुछ नहीं है, वो ज़बरदस्ती मेरे पीछे पड़ा हुआ है, ब्रेकअप करने को राज़ी नहीं है, मेरी तरफ से मैं उसे मना कर चुकी हूँ। अगर इस तरीके की बातें करती है तो आप सोच सकते हो कि हाँ लड़की के मन में कुछ नहीं है। लेकिन अगर वो सीरियसली अभी भी वो किसी और के साथ है और वो किसी दबाव में यहाँ बैठी है, then मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि इस रिश्ते को आगे ना बढ़ाएँ, क्योंकि हो सकता है कि किसी भी पॉइंट पर आकर उस लड़की का ज़मीर जाग जाए, उसमें हिम्मत आ जाए और वो ये रिश्ता तोड़ दे और अपने बॉयफ्रेंड के साथ you know करने की कोशिश करे, उसके साथ अपना रिश्ता आगे बढ़ाने की कोशिश करे, माँ बाप से लड़ने की कोशिश करे, कल को रिश्ता ख़त्म हो जाए, तो इस चीज़ में रिस्क में क्यों पड़ना है, है ना, और किसी से ज़बरदस्ती शादी क्यों ही करनी है। और अगर ये चीज़ वाली सिचुएशन है कि उसकी तरफ से कुछ नहीं है और कोई उसे परेशान कर रहा है, तो तब तो आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी है थोड़ी हीरोगिरी दिखाने की, आप उसकी हेल्प कर सकते हो, रिश्ता तो पक्का कर लो, उसके बाद उसकी हेल्प भी कर सकते हो और उस नालायक लड़के से उसका पीछा छुड़ाने की कि see I am her husband होने वाला और तू कट ले चल, ठीक है। और एक चीज़ और मैं मेंशन करना चाहूँगी यहाँ पे कि बहुत सारे लोग होते हैं जो अपने पार्टनर के पास्ट रिलेशनशिप से इतना बॉदर नहीं होते हैं, बस उनको सच जानना होता है कि उनको पता हो। और बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनको ये भी नहीं जानना होता कि जो रहा होगा रहा होगा, अभी एक नई शुरुआत करते हैं, मुझे जानना भी नहीं है। वहीं एक बहुत बड़ा सेक्शन ऐसा भी है जिनको बहुत ही परेशानी और दिक्कत होती है अगर उनके पार्टनर का कोई पास्ट रिलेशनशिप रहा हो, वो ये डाइजेस्ट ही नहीं कर पाते हैं। सो it's better कि आप पहले ही डिस्कस करें कि आपके पार्टनर का कोई पास्ट रिलेशनशिप था या नहीं था। और मैंने इस पर भी वीडियो बनाई हुई है कि अगर आपको पता चलता है कि आपके पार्टनर का पास्ट रिलेशनशिप रहा हुआ है तो आप ऐसे में क्या करें, कैसे डिसीजन लें, इस पे भी मैंने बात की हुई है, एक मेरी वीडियो है वो भी आप देख सकते हो। अगेन उसका भी लिंक मैं आपको यहाँ पे एंड स्क्रीन पे दे दूंगी। तो चलो आज की वीडियो के लिए था इतना ही। मैं चलती हूँ, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। कोई और टॉपिक का सजेशन हो जो आप मुझे देना चाहते हो तो ज़रूर दीजिएगा कमेंट सेक्शन में। मैं वीडियो बनाती हूँ प्रेगनेंसी से रिलेटेड, पीरियड से रिलेटेड, रिलेशनशिप से related and health and hygiene से रिलेटेड। सो आप मुझे कमेंट कर सकते हो अगर आपका कोई सजेशन हो तो। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। लाइक करना मत भूलना, इस वीडियो को शेयर भी करना उन लोगों के साथ में जिनकी शादी होने वाली है और जो शादी की फर्स्ट मीटिंग के लिए जाने वाले हैं। Bye bye, take care.